मैं नींद में हूँ, सपने में देख रहा हूँ कि मैं वहाँ सो रहा हूँ। He used to tell me कि भाई तू बाहर कदम रख and I will kill this guy. And I was मतलब मैं बस बाहर कदम रखने ही वाला था कि मैं वापस आ गया था क्योंकि वो करण को मार देता। By that time was fully paralysed and in hundred and five और सिक्स फीवर।
दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Akshay Vashisht चैनल पर। इस चैनल पर मैं Akshay Vashisht आपको ऐसे पैरानॉर्मल इंसिडेंट और एक्टिविटीज़ के बारे में बताता हूँ जो कि हमारे फॉलोअर और सब्सक्राइबर हमारे साथ शेयर करते हैं। instagram आईडी, gmail आईडी और अब एक ऐसा फ़ोन नंबर जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो कभी आपके साथ कोई पैरानॉर्मल इंसिडेंट हुआ हो, आप उसे रिकॉर्ड कर कर मुझे शेयर कर सकते हैं। मैं Akshay Vashisht उसे नैरेट करूंगा अपनी आवाज़ में। आगे बढ़ने से पहले instagram, यूट्यूब को जो आप प्यार दे रहे हो उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। instagram पे हमारे पाँच लाख फॉलोअर कंप्लीट हो गए हैं और यूट्यूब पे हम काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। अगर आपका ऐसे ही प्यार रहा तो हम बहुत सारी ऊंचाइयाँ टच करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरा एक क्वेश्चन है आप लोगों से। सपने तो आप भी देखते हैं, सपने जो कभी-कभार बहुत अच्छे होते हैं और कभी-कभार बहुत ही ज़्यादा बुरे होते हैं। बुरे जैसे कि डरावने। अक्सर जो एक बच्चा होता है जो दस साल का होता है, बारह साल का होता है, मैंने कभी नहीं सुना कि उस बच्चे को बहुत ही ज़्यादा डरावने सपने आते हैं। डरावने सपने उन्हें आते हैं जो हॉरर मूवीज़ देख के सोते हैं, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा रिसर्च करते हैं, जैसे कि मैं। स्लीप पैरालिसिस एक टर्म है जो आपने कभी सुनी होगी। स्लीप पैरालिसिस में बोला जाता है कि इंसान एक ऐसी पोजीशन में आ जाता है जहाँ पर वो बिल्कुल भी मूव नहीं कर पाता। उसे ऐसा लगता है उसके आगे पीछे कोई एंटिटी है या उसे कोई दबाने की कोशिश कर रहा है जिसकी वजह से उसकी आवाज़ नहीं निकल पा रही है। मे बी शायद आपके साथ भी हुआ हो और शायद कल हुआ हो या एक हफ्ते पहले हुआ हो, लेकिन इमेजिन कीजिए कि आप डेली स्लीप पैरालिसिस में फंस रहे हैं या आपको डेली स्लीप पैरालिसिस आ रहे हैं तो कैसा हो। ये एक ऐसी प्रैक्टिस है जिसमें इंसान इतनी बुरी तरीके से फंसता है कि उससे निकल नहीं पाता। कुछ लोग हनुमान चालीसा का सहारा लेते हैं, कुछ लोग अपनी फिंगर पॉइंट को प्रेस करने की कोशिश करते हैं, कुछ लोग कैसे न कैसे मूव करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके जब तक दिमाग इस चीज़ को नहीं मान लेता कि आपके आसपास कोई नहीं है, तब तक वो बाहर नहीं निकल पाते। एग्जाम्पल के तौर पे जब हम हनुमान चालीसा की बात करते हैं, अगर मैंने ये चीज़ सोच ली कि भगवान का हाथ मेरे ऊपर है तो मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है। जबकि मेरा ये भी मानना है कि हनुमान चालीसा में इतनी ज़्यादा पावर होती है कि कहीं ना कहीं अगर कोई नेगेटिव एंटिटी उस टाइम पर हमारे ऊपर होती है तो वो तभी की तभी हट जाती है। मेरा खुद का स्लीप पैरालिसिस का एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा बुरा रहा है। मुझे आज भी याद है कि जब मैं सोया करता था, दो हज़ार अठारह उन्नीस की बात मैं बता रहा हूँ, तो मुझे एक फ़ीमेल दिखती थी जो बहुत स्किनी हुआ करती थी और हमेशा मेरे सपने में ऐसा आता था जैसे मेरे कमरे में जो बहुत ही ज़्यादा उस टाइम पर कलरफुल था, उसमें पूरा रेड बैकग्राउंड हो रखा है और रात को मैंने जब अपनी आंखें खोली है तो कोई स्किनी सी लड़की मेरे ऊपर बैठी है जो सिर्फ बालों को ऐसे सहला रही है और मैं पूरी कोशिश करता था चिल्लाने की, उठने की, लेकिन मेरी आवाज़ नहीं निकल पाती थी।
अब जब मैंने इन चीज़ों का क्योर करा लिया है तो मुझे ऐसे सपने नहीं आते हैं। लेकिन अब मैं इन चीज़ों को क्या समझूं कि क्योंकि मैंने इन चीज़ों का क्योर करा लिया इसलिए मुझे बुरे सपने नहीं आते, या फिर उस टाइम कोई एंटिटी थी जो मुझे दबा के रखती थी। खैर, मैं व्यूज़ आपके जानना चाहूँगा कमेंट सेक्शन में कि अगर आपको ऐसे स्लीप पैरालिसिस के अटैक आते हैं तो आपका क्या मानना है कि वो सिर्फ ड्रीम्स हैं या सही में कोई एंटिटी होती है जो रात के दो से तीन के बीच में या बारह से एक के बीच में एक्टिव होकर आपको दबाने की कोशिश करती है। आज का जो इंसिडेंट है वो हमें विशाल ने बताया है, जो कि मेरठ में रहने वाले हैं। उनके साथ के इंसिडेंट 2010 में हुआ था जब वो सिर्फ और सिर्फ फोर्थ क्लास में थे। उन्होंने बताया जब वो फोर्थ क्लास में आ गए थे उन्हें बहुत अजीब अजीब से सपने आते थे। विशाल के पापा गवर्नमेंट जॉब करते थे तो वो ज़्यादातर बाहर रहा करते थे और विशाल और उनकी मम्मी और उनकी बड़ी बहन गवर्नमेंट क्वार्टर में रहा करते थे। जिस लोकेशन पे ये सारा इंसिडेंट हुआ, विशाल ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं नाम नहीं लूँ तो मैं नहीं लूँगा। मेरठ के अंदर कोई एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पर उन्हें गवर्नमेंट क्वार्टर्स मिला हुआ था। गवर्नमेंट क्वार्टर के आसपास सर्वेंट क्वार्टर्स भी थे, तो उस लोकेशन पे जहाँ वो रहा करते थे बहुत लिमिटेड घर हुआ करते थे। आप मान के चल सकते हो उस एरिया में सिर्फ आठ से दस घर थे। विशाल ने बताया, अक्षय भाई जब मैं सोया करता था रात को तो मेरे को एक अजीब सा सपना आता था। हमारे घर के पास थोड़ी ही दूरी में एक कूड़ेदान हुआ करता था पचास से साठ मीटर पे। जब भी मैं सो के उठता था मैं अपने आप को उस कूड़ेदान के आसपास सोया पाता था। मैं उठ के देखता था तो आगे पीछे कोई भी नहीं दिखता था। दो तीन दिन ऐसे सपने आते थे जो मुझे बहुत ही ज़्यादा हॉन्ट किया करते थे। मैं अजीब से सपने में फंस जाया करता था। जब तक मैंने ये रिकॉर्डिंग सुनी मुझे लग रहा था ये स्लीप पैरालिसिस की चीज़ें चल रही हैं या कोई बैड ड्रीम है। उसके बाद जो विशाल ने मुझे बताया वो सुनने के बाद मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो गया। कुछ टाइम बाद विशाल को एक सपना आता है जिसमें वो अपने घर के आगे चल रहे हैं, उनके आसपास कोई भी नहीं है। वेदर बहुत अजीब सा हो रखा था, जैसे अभी ही कोई बिजली कड़कने वाली है बहुत तेज या बारिश आने वाली है। विशाल ने सपने में देखा कि वो धीरे धीरे आगे चल रहे हैं और अचानक से उनके आगे एक आदमी आ जाता है। एक आदमी जिसने टोपी पहनी होती है और वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा अजीब था। वो आदमी विशाल को बोलता है कि चल मेरे साथ, मुझे तुझसे मजदूरी करवानी है। विशाल उस उम्र में इतना छोटा था कि वो कुछ समझ नहीं पाया कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। लेकिन वो जो इंसान था वो विशाल को एक जगह पर लेके गया जहाँ पर एक अजीब सा कूड़ेदान के पास कोई जगह बनी हुई थी और उसे बोला कि चल यहाँ सफाई कर। विशाल ने बताया, अक्षय भाई मैं उस सपने में उस जगह को साफ करने के बाद वापस आया करता था। दो से तीन दिन तक ऐसे ही चलता रहा। लेकिन विशाल इन सपनों से इतना ज़्यादा परेशान हो गया था कि वो सोचता था कि मैं अपने घर वालों को बता दूं, लेकिन फिर सोचता था कि शायद मेरा बुरा सपना ही होगा। बच्चों में इतनी अकल कहाँ होती है, बच्चा अपने पेरेंट्स को जब तक कुछ नहीं बताता जब तक उसको ऐसा नहीं लगता कि बहुत एक्सट्रीम कुछ हो गया।
दो तीन दिन तक ऐसे ही सपने चलते रहते हैं। उसके बाद एक दिन जब उसकी आँख खुलती है, वो देखता है कि वो बिल्कुल अपने घर से प्रिपेयर होकर निकला है मजदूरी करने के लिए कहीं पर, और एक दूसरा लड़का उसे ज्वाइन करता है। अब तक ये उस लड़के को क्लियरली देख नहीं पा रहा था, लेकिन ये देखता है कि ये दोनों वहाँ पर जा रहे हैं और वहाँ पर दोबारा मजदूरी करना स्टार्ट कर देते हैं दोनों बच्चे। और एक लंबा सा इंसान जिसने अजीब सी टोपी पहनी है, वो इन दोनों को इंस्ट्रक्शंस दिया करता था कि ढंग से सफाई करना वरना तुम दोनों को बहुत मारूंगा। और वो जैसे अपना घर इन बच्चों से साफ करवाया करता था। ये सपने बढ़ने लगे। एक दिन आया जब विशाल ने अपनी जो बड़ी बहन थी उन्हें बताया कि मुझे ऐसे ऐसे बुरे सपने आते हैं जहाँ पर मुझसे कोई अपने घर की सफाई करवाता है और वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा क्रूअल है। तो उनकी जो बहन थी वो उन्हें समझाती है कि तेरा बुरा सपना होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो तू टेंशन मत ले। अब जब सपने में इनके साथ कोई एक और इंसान आ गया था तो ये सोचे कि अब हम मजदूरी नहीं करेंगे, अब हम सपने में इस इंसान से दूर भागना शुरू करेंगे। तो क्या हुआ, अगले दिन फिर रात को इन्हें एक सपना आता है जहाँ पर ये उस लड़के को बोलते चल हम यहाँ मजदूरी नहीं करेंगे, यहाँ से भागते हैं। और ये दोनों भागना शुरू करते हैं, लेकिन ये इनकी गलत फहमी थी कि ये उस एंटिटी से बच पाएंगे। वो इतनी स्पीड में आके जो पीछे लड़का था उसे पकड़ लेती है और जैसे ही जो विशाल था वो उस एरिया के बाहर आने वाला था, जैसे सोसाइटी का गेट होता है उसके बाहर जाने वाला था, तो वो एंटिटी एकदम से उसको बोलती है रुक जा वरना ये जो लड़का है मैं इसे ख़त्म कर दूंगा। और विशाल पीछे मुड़ के देखता है और विशाल का दिल पसीज जाता है। जैसे एक बच्चा होता है वो किसी को दर्द में नहीं देख सकता, तो वो वापस आ जाता है विशाल। और फिर दोबारा वो जो एंटिटी थी वो इन दोनों से मजदूरी करवाती है अपने घर में। लेकिन उस दिन पहली बार ऐसा हुआ था, वो जो एंटिटी थी उसने जो विशाल के साथ लड़का था उसको रख के चाटा मारा था पहली बार। अब विशाल सुबह उठता है तो वो देखता है कि उनके सामने जो सर्वेंट क्वार्टर्स थे उसमें एक लड़की की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है, बहुत सारे डॉक्टर्स आए थे उसे देखने के लिए। विशाल फर्स्ट टाइम जाता है उस लड़के को देखने के लिए, बाहर खिड़की में से देखता है ये वही लड़का था जो लास्ट नाइट उसके सपने में आया था। विशाल ने बोला अक्षय भाई मैंने कभी उस लड़के को सामने से नहीं देखा था, लेकिन अब मुझे याद आया कि वो सामने वाले जो सर्वेंट क्वार्टर में एक फीमेल रहती थी उनका लड़का था जिसका नाम था करण। करण भी उस सपने में उनके साथ बंधा हुआ था। अब सुनने पर मुझे पता है आपको बिलीव नहीं होगा, लेकिन मेरे पास जब रिकॉर्डिंग आती है और जब मैं खुद वेरीफाई करता हूँ तो मुझे पता चलता है कि कहीं ना कहीं विशाल जो है वो सच बोल रहे थे। धीरे धीरे ये चीज़ें चलती जाती हैं। जब विशाल अपनी बड़ी बहन को बताता है कि करण है जिसको रात को उस एंटिटी ने थप्पड़ मारा था और करण की तबीयत बहुत बुरी हो रखी है, उनकी दीदी ने फर्स्ट टाइम पहली बार जो है विशाल की बात सुनी थी और उन्होंने सोचा कि इससे ज़्यादा बुरा कुछ ना हो तो वो अपनी मम्मी को बताने की सोचते हैं। लेकिन अचानक से उनके घर के बाहर एक इंसिडेंट होता है। जब वो विशाल की मम्मी के पास जा रहे थे, अचानक से बाहर से कुछ गिरने की आवाज़ आती है।
तो उनकी मम्मी बोलती है उन दोनों को कि देखना एक बार बाहर तुम्हारे पापा की स्कूटी खड़ी थी, उसको कोई छेड़ तो नहीं रहा। और वो बाहर जाके देखते तो वो देखते कि स्कूटी जो स्टैंड पे लगी थी, वो अपनी मम्मी को आके बताते कि ऐसे ऐसे स्कूटी जो है वो दूसरी रोड की तरफ गिरी हुई है। तो उनकी मम्मी बोलती है कि शायद कोई स्कूटी चोरी करने की कोशिश कर रहा था। उस दिन मोहल्ले में अजीब अजीब से इंसिडेंट होने शुरू हो गए। जैसे उनके आजू बाजू जितने भी आर्मी के लोग रहते थे, गवर्नमेंट क्वार्टर में लोग रहते थे, वो देखते हैं कि किसी की गाय मर गई, किसी के यहाँ पर कुछ मुर्गी पाल रखी थी वो मर गई, बहुत सारे इंसिडेंट होने लगे। तो फाइनली ये सब इस डिसीजन पे आते कि अब हमें मोहल्ले में एक हवन करवाना होगा। जो विशाल थे वो इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते कि फाइनली शायद हवन होने से उन सब चीज़ों से मुक्ति मिल जाएगी। और उनकी बहन भी यही बोलती है कि अभी हम मम्मी को नहीं बताते, जब हवन होगा ना तो ये अपने आप ही सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। लेकिन विशाल ने बोला भाई सब वहम था, किसी ने हवन वाली चीज़ पर ध्यान ही नहीं दिया, जैसे आई गई बात हो गई हो हवन वाली। और फिर ये इंसिडेंट उनके साथ बढ़ने लगे। ऐसे ही रोज़ उनके सपने आते थे, रोज़ ये लोग भागते थे और विशाल कैसे ना कैसे गेट पे पहुंच जाता था और करण को वो पकड़ लेता था। एक दिन विशाल ने सोचा कि आज मैं कैसे भी करण को लेकर भाग जाऊंगा। उस दिन जब वो सपने में भाग रहा था तो करण को पकड़ लिया था और विशाल को बोला गया अगर तू सोसाइटी से बाहर गया तो मैं इसे मार दूंगा। विशाल ने अपना दिमाग लगाया और विशाल ने सोचा कि मैं सोसाइटी के बाहर क्यों भाग रहा हूँ, मैं एक बार अपने घर की तरफ भाग के जाता हूँ और घर में जब मम्मी वगैरह सो रही होंगी तो मैं उन्हें सपने में सब कुछ बताऊंगा। वो अपने घर की तरफ भागना शुरू करते हैं, लेकिन विशाल ने देखा कि वो भागे जा रहे भागे जा रहे भागे जा रहे, लेकिन उनका घर उनसे दूर होता जा रहा है, दूर होता जा रहा है, दूर होता जा रहा है। और वो जो एंटिटी थी वो हंस के बोलती है, अबे इतना दिमाग मत लगा, तू अपने घर तक कभी नहीं पहुंच पाएगा, तुम दोनों को मैंने यहाँ बांध रखा है, चलो मेरे साथ मजदूरी करवाऊंगा तुमसे। और वो जो करण था दूसरा लड़का, उसे घसीट के लेके जाता है और विशाल के बाल पकड़ के खींच के लेके जाता है और उसी घर के पास दोबारा उनसे मजदूरी करवाता है। अगले दिन जब विशाल की आंख खुलती है तो पता चलता है कि करण जो लड़का है वो हाफ पैरालाइज्ड हो चुके हैं। ये सुनने के बाद जो उनकी बड़ी बहन होती है और वो होते हैं, वो अपनी मम्मी के पास जाते हैं और ये डिसाइड करते हैं हम कुछ भी नहीं छुपाएंगे और उन्हें सारी बात बता देते जो भी विशाल के साथ सपने में हो रही थी। उनकी मम्मी इन चीज़ों को सीरियस लेती है और उनके पापा को फ़ोन करती है कि ऐसे ऐसे जो है लड़के को बुरे सपने आ रहे हैं और जो सर्वेंट क्वार्टर में लड़का है करण, उसके साथ बहुत बुरा हो रहा है, कहीं ना कहीं ये सपने में इंटरकनेक्टेड है, इनका पिछले जन्म में कुछ ऐसा हो रखा है या कोई दिक्कत है। तो विशाल के पापा जो थे वो विशाल की मम्मी के बुलाने पे वापस आ जाते हैं। अब एक दो दिन वो विशाल की एक्टिविटी को नोटिस करते हैं कि रात को विशाल जो है बहुत ही अजीब से स्लीप पैरालिसिस की एक स्टेट में जहाँ पर वो उम, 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 छोड़ दो छोड़ दो ऐसी ऐसी आवाज़ें निकाल रहा था और उसके पेरेंट्स बैठ के देख रहे थे। वो बार बार विशाल को उठाते, विशाल क्या हुआ, तू सही है, तू सही है। तो विशाल उठ के एक ही बात बोलता था, करण, करण का है, करण का है, क्योंकि वो हमेशा ही सपने में ये देखता था कि वो करण को पकड़ रहे हैं। उसके बाद जो उसे सपना आने वाला था वो उसकी लाइफ का ऐसा सपना था जिसे वो ज़िंदगी में नहीं भूल सकता था।
अगले दिन जो सपना आया उसमें जो एक एंटिटी थी वो अब एक एंटिटी नहीं थी। उस टोपी वाले इंसान के साथ कोई दूसरा भी इंसान आया था जो इन दोनों को बुरी तरीके से पीट रहा था। दोनों मिलके विशाल और करण को सपने में पीट रहे थे। विशाल जब सुबह उठता है तो विशाल की तो सिर्फ तबीयत खराब हुई थी। विशाल के जो पेरेंट्स थे वो करण के घर में जाते हैं देखने के लिए कि क्या हुआ, और वो देखते कि करण की डेथ हो चुकी है। विशाल उस टाइम पे स्कूल में था। जब विशाल स्कूल में से वापस आता है तो ये देखने के बाद उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है कि करण मर गया है। इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियस लेते हुए विशाल के पेरेंट्स एक पंडित को बुलाने जाते हैं जो उनके घर के सामने एक हनुमान मंदिर था उसमें रहते थे, लेकिन वो उस टाइम पर वहाँ पे थे नहीं, किसी यज्ञ के लिए वो हरिद्वार की साइड गए हुए थे। अब ये सब कुछ चल ही रहा था। उनके जो फादर थे वो सोचते कि हम किसी चीज़ का वेट नहीं कर सकते, ऑलरेडी एक बच्चे की मौत हो गई है, लेकिन वो लोग कुछ डिस्क्लोज नहीं करते कि किसकी वजह से हुआ है किसकी वजह से नहीं हुआ। ये लोग एक प्रीस्ट को बुलाते हैं अपने घर पे। प्रीस्ट वहाँ पर आते हैं इनके घर में और बोलते हैं कि यहाँ पर एक ब्रिटिश फीमेल की सोल है जो कि आपके बेटे को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। तो ये लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं और ये लोग जो है इस गुत्थी को सॉल्व करने के लिए पीछे पड़ जाते हैं कि यहाँ पर ब्रिटिश फीमेल की किसी की डेथ हुई है क्या। इनको ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता कि यहाँ पर किसी ब्रिटिश फीमेल की डेथ हुई है। विशाल के साथ ये इंसिडेंट थोड़े से कम हो जाते हैं क्योंकि प्रीस्ट ने उन्हें हॉली वाटर दिया था, जिसकी वजह से उनकी जो बॉडी थी वो थोड़ी बहुत प्योरीफाई हो गई थी। दो से तीन दिन ही निकले थे और फाइनली इन्हें पता चलता है कि सामने जो हनुमान मंदिर है उनमें जो पंडित जी हैं वो वापस आ चुके हैं। ये फटाफट से पंडित जी के पास पहुंचते हैं और उन्हें सारी बातें बताते हैं। तो पंडित जी जो वहाँ बोलते हैं वो सुनने के बाद विशाल की बहन, विशाल और उनके मम्मी पापा के पैरों तले ज़मीन निकल गई। उन्होंने बोला कि यहाँ पर कोई ब्रिटिश लेडी नहीं है, यहाँ पर एक मुसलमान की डेथ हुई थी और वो आपके बेटे को मारने की कोशिश कर रहे हैं। वो करण को ऑलरेडी मार चुका था और वो विशाल को मारना चाहता था, उसे दो बच्चों की बलि चाहिए थी और उस पूरे एरिया में दस घरों में सिर्फ यही दो बच्चे थे जो वहाँ पे रह रहे थे। और वो जो मुसलमान जिसकी डेथ हुई थी इंसान की, वो करण के घर में रहा करता था। ये सारी चीज़ें पंडित ने उनको मुंह पे बता दी यज्ञ करने के बाद। अब ये बहुत ज़्यादा डर गए थे कि क्या करना है क्या नहीं करना। पंडित जी ने बोला कि जितनी जल्दी हो सके ये घर छोड़ के यहाँ से चले जाओ। लेकिन बोलते हैं ना कि गवर्नमेंट क्वार्टर में अगर आप रह रहे हो तो ऐसे ही एकदम से भाग नहीं सकते, आपको इन्फॉर्म करना पड़ता है, जाने का रीज़न बताना पड़ता है, क्योंकि आपने लिया भी था तो किसी रीज़न से लिया था, आपको वो अलॉट किया जाता है। तो इस फॉर्मेलिटी के लिए विशाल की फैमिली को दो दिन मिलते हैं, लेकिन दो दिन जैसे उनके ऊपर बहुत भारी पड़ने वाले थे। पंडित जी से रिक्वेस्ट की जाती है कि कुछ आप कीजिए जिसकी वजह से दो दिन हम यहाँ पे सर्वाइव कर सकें, वरना हम कैसे ना कैसे बच सकें। उनके पास ऑप्शन था कि वो लोग कहीं होटल में जा सकते थे, लेकिन सिर्फ एक चीज़ जो पंडित जी ने कहा था कि दो दिन बाद एक काली रात आने वाली है, अगर विशाल उस काली रात को झेल गया तो वो बच जाएगा, और अगर नहीं झेल पाया तो हम विशाल को नहीं बचा पाएंगे।
इसके बाद पंडित जी ने कुछ लोगों को अपने साथ आमंत्रित किया और उस एरिया में उनके घर के अंदर बिना किसी को बताए, क्योंकि वो गवर्नमेंट क्वार्टर से बिना बताए उस एरिया में महायज्ञ शुरू करा उनके घर के अंदर। चुपचाप मंत्र पढ़े जाते थे और विशाल जब भी सो जाता था वो अचानक से तिल मिला के उठ जाता था, बार बार चिल्लाता था कि वो मुझे लेने आ रहा है, वो मुझे लेने आ रहा है, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे सोने मत देना मम्मी, वो मुझे मार देगा, वो मेरे कमर पे नोच रहा है, कभी मेरे गले पे नोच रहा है, उसने मेरी जीभ खा ली। ऐसी ऐसी चीज़ें वो बार बार दोहराता था। एक दिन कैसे न कैसे निकल गया। अगला दिन आया जब आगे पीछे वालों को पता चल गया इनके घर में कोई पूजा वूजा हो रही है और वो डिसअलाउ कर देते हैं कि आप लोग ऐसा कुछ भी नहीं करोगे इस गवर्नमेंट क्वार्टर में, वरना आपके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, आप लोग बहुत ज़्यादा अंधविश्वास फैला रहे हो। तो पंडित जी एक समाधान निकालते हैं कि वो अपने मंदिर से पूजा करेंगे और विशाल उस दिन वहीं पे रहेगा, विशाल के साथ और कोई नहीं रह सकता। उनको हनुमान जी के जो मंदिर था उसमें ले जाया जाता है विशाल को और वो वहाँ पर आराम से लेटा होता है। जब कब अचानक से विशाल की आंख लग जाती है और ऐसा लगता है, विशाल ने बताया जैसे हनुमान जी या कोई वानर वहाँ पर था जो उसके सर पे हाथ फेर रहा था, जैसे उसको बहुत ही ज़्यादा सहानुभूति मिल रही थी। जैसी उनकी आंख बंद होती है तो विशाल ने बताया कि वो जो एंटिटी थी, उस मुसलमान का जो भूत था या फिर उस मुसलमान जो एंटिटी की एक परछाई थी, वो आके बोलती है कि फ़िलहाल के लिए जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत थी उस एक बच्चे की बलि मुझे मिल गई है, लेकिन मैं तुझे लेने के लिए वापस आऊँगा। जब उनकी आँख खुलती है विशाल की तो दिन हो चुका था, सारे पंडित जी पूजा कर चुके थे, उनके ऊपर गंगा जल डाला जाता है, विशाल को वहाँ पे उठाया जाता है, दो दिन की फॉर्मेलिटी पूरी होती है और वो लोग उन क्वार्टर्स को छोड़ के वहाँ से मूव हो जाते हैं। विशाल ने बताया कि अक्षय भाई, मैंने ऐसे ऐसे सपने देखे और ऐसी ऐसी चीज़ें फेस की है ना कि कोई शायद मेरी जगह होता तो वो नींद में अपना दम तोड़ देता है। हनुमान जी का हाथ था उनके ऊपर, या वो एक बहुत ज़्यादा सिद्ध पंडित थे जिन्होंने विशाल को बचा लिया, वरना शायद अगली मौत उन्हीं की हो सकती थी। अब बात आती है moral of the story conclusion. भाई अगर आपको ऐसा कुछ भी फील होता है ना, मेरे हिसाब से आपको आपके बड़ों से कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए। आज के टाइम पे मेरे पास ऐसे ऐसे इंसिडेंट आते हैं जहाँ पर 11 साल के बच्चे पोजेस हो गए हैं, स्लीप पैरालिसिस उन्हें होते हैं, फिर हार्ट फेल हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है। कभी आपने सोचा है सत्ताईस अट्ठाईस साल के जो यंगस्टर्स होते हैं उन्हें हार्ट अटैक आ जाता है, हार्ट फेल हो जाता है, या सत्रह अठारह साल के बच्चों का हार्ट अटैक हो जाता है। इंसान सोते सोते ही निकल जाता है, सुबह तक वो बताने लायक नहीं रहता। आपको क्या लगता है कि क्या वो लोग कुछ फेस कर रहे होते हैं जो किसी को नहीं बताते? हो सकता है कि आपको भी स्लीप पैरालिसिस हो, या हो सकता है किसी रात आप भी दब जाओ, हो सकता है वो रात आज की हो। अगर ऐसा कोई स्लीप पैरालिसिस होता है तो याद रखिएगा आपकी सहायता सिर्फ हनुमान चालीसा कर सकती है। और ये भी याद रखिएगा, हो सकता है अगर हनुमान चालीसा पढ़ने पर आप सपने से उठ गए हैं तो शायद हनुमान जी ने आपको बचा लिया, लेकिन कोई ऐसी स्पिरिट थी या कोई ऐसी एंटिटी थी जो आपसे कांटेक्ट करना चाहती थी या आपको कुछ बताना चाहती थी। ऐसे टाइम पर आप बहुत ज़्यादा दब सकते हैं या फिर ऐसे टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा ऐसा अनकंफर्टेबल फील हो सकता है, लेकिन उस टाइम पर आप बैक टू बैक हनुमान चालीसा पढ़िएगा, थोड़ा सा आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा और फटाफट से मंदिर वाले कमरे में आके भगवान के दर्शन करें और मम्मी पापा को ज़रूर बताएं कि आपके साथ ऐसा कुछ हुआ था। हो सकता है वो आपका थोड़ी देर मजाक बनाए, लेकिन कहीं ना कहीं आपको उनका सहारा मिल जाएगा बैठने का। हालांकि विशाल और उसकी फैमिली अब बिल्कुल ठीक है। वो लोग जो थे उन क्वार्टर से बाहर आ चुके हैं और मेरठ में ही कहीं रह रहे हैं। उनकी आगे स्टडीज़ वगैरह चल रही है। उनके साथ ये इंसिडेंट 2010 में हुआ था जब वो फोर्थ क्लास में थे। अब वो काफ़ी बड़े हो चुके हैं, काफ़ी मैच्योर हैं और चीज़ों को बहुत अच्छे से हैंडल कर रहे हैं। घर के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। उनकी बहन की शादी हो चुकी है। उन्होंने मुझे बताया कि अब फैमिली बहुत अच्छे से चल रही है। जब मैंने उनसे पूछा कि बुरे सपने तो नहीं आते, तो उन्होंने बहुत हंस के एक ही बात बोल दी, भाई बुरे सपने तो हर किसी को आते हैं, लेकिन पहले जैसे नहीं आते। तो दोस्तों, अगर आपके साथ भी कोई पैरानॉर्मल इंसिडेंट हुआ और आप चाहते हो कि मैं उसे नैरेट करूं अपनी आवाज़ में, तो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा, आप उसे रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जो instagram यूट्यूब का प्यार दे रहे हैं उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया एक बार और। अभी जो हम वीडियोस डाल रहे हैं उन पर आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। जो कमेंट्स आप करते हैं हमारे लिए वो मोटिवेशन होते हैं, तो कमेंट्स करते रहें। अगर यहाँ तक आप आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले, ताकि ऐसे रियल इंसिडेंट मैं आपके सामने लाता रहूँ। हालांकि लास्ट में आकर मैं एक ही बात कहूँगा कि जिनके ऊपर ये चीज़ें बीतती हैं ना, और जो लोग इन चीज़ों से क्योर हो जाते हैं, वो अपना एक्सपीरियंस आपको इसलिए शेयर करते हैं ताकि आप बच सको। तो इन चीज़ों का मजाक ना बनाते हुए कमेंट सेक्शन में उन्हें थोड़ा अप्रिसिएट कर दिया करो, क्योंकि वो लोग टाइम निकाल कर हमारे सामने ऐसे रियल इंसिडेंट रखते हैं ताकि मैं आपके सामने उसे बता पाऊँ, ताकि आप किसी की गलती किसी की सीख बन पाओ। और आखिरी में आके यही कहूँगा कि नेक्स्ट वीडियो आने तक stay tuned with the channel.
तो नेक्स्ट डे हमने अपने पंडित जी को बोला, मतलब हमारे बाहर एक मंदिर है हनुमान मंदिर, वहाँ पे वो रहते हैं मंदिर पे। तो उन्होंने बोला कि जितना जल्दी हो सके यहाँ से घर खाली कर दो, जितना जल्दी हो सके। And next thing we know we moved out of that house immediately. And मैं आज भी वहाँ जाता हूँ ना तो मुझे गूज़बम्प्स आते हैं।